अब देखिए, जब हम बात करते हैं Calendar की, ठीक है, तो सभी को I think कि इतनी नॉलेज, Calendar की नॉलेज सभी को है। जिस स्टेज पे अभी आप हो, I think सभी को Calendar की अच्छे से नॉलेज है। बस हमें सीखना क्या है कि which type of questions are asked in the question, question paper. Okay, तो वो हमें जस्ट टाइप समझनी है, अदरवाइज बाकी नॉलेज सभी को है। तो एक बार एक ब्रीफ, ब्रीफ, अ, हम ओवरव्यू ले लेते हैं रिगार्डिंग Calendar. अब देखिए, जब हम बात करते हैं Calendar की, तो हमारे माइंड में क्या आता है सबसे पहले? यस, Calendar. जब आपके घर में एक Calendar आप देखते हो तो हमें पता है कि Calendar में क्या है कि हाँ जी, एक पूरे का पूरा ईयर आपके माइंड में आएगा और उस ईयर के मंथ्स माइंड में आते हैं ना। तो अब जब हम बात करें बेटा Calendar की, इन that case Calendar के केस के अंदर सिंपल सा पॉइंट है क्या कि जो Calendar है, Calendar के अंदर क्या है, पूरा वन ईयर। हम कहते हैं ना, जैसे अभी 2022 चल रहा है, then we check the calendar for 2022 for any, uh, festival और एनी इंपॉर्टेंट डेट, है ना, तो हम 2022 का Calendar देखते हैं। इस तरह से अगर मैं बात करती हूँ 2021 की, then हम 2021 का पूरे साल का Calendar देखते हैं ना। That means कि इन वन ईयर। अब जब हम ईयर्स को भी हम देखते हैं तो वन ईयर के अंदर के अंदर भी हमने क्या चेक करना है कि the particular year is a, uh, normal ordinary year और it is a leap year. Okay, so अगर हम बात करते हैं ऑर्डिनरी ईयर की, ऑर्डिनरी ईयर, ऑर्डिनरी ईयर के अंदर कितने days? Yes, it has 365 days, 365 days. And if it is a leap year, leap year, in that case it has 366 days. थोड़ा सा फास्ट रखेंगे क्लास को because these are all the simple points and you all of you know all these points very well. Okay, so थोड़ा सा क्लास को फास्ट रखेंगे। यस, सभी को पता है 365 डेज ऑर्डिनरी ईयर के अंदर, लीप ईयर में 366 days. The difference of one day is for the Feb. Okay, in the ordinary year the Feb month has 28 days and in the leap year it has 29 days. Done. अब हम बात करते हैं कि हाँ जी वीक्स, नंबर ऑफ, uh, वीक, वीक के अंदर अपने कितने days? 7 days, 7 days. And in all the questions of Calendar we will find out number of odd days. तो जब भी हमने ऑड डेज फाइंड आउट करना है, in that case you will divide the, uh, total days by 7, okay, and then जो रिमाइंडर आपके पास बचेगा that will be the odd day. और ये मान के चलो कि पूरे का पूरा Calendar का जो टॉपिक है that depends on that odd day, तो वो हमने सीखना है बस, बाकी हमें आता है। ओके, तो अब अगर हम ऑड डेज की भी बात करें तो जो नंबर ऑफ डेज है मंथ के अंदर क्या होगा, जैसे हम बात करें।